नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bihari Nonstopnews में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। दिल्ली पहुंचते ही तेजस्वी ने एक बार फिर नीतीश को घेरा, कहा बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, यह उनकी मंशा नहीं। आरजेडी नेता तेजस्वी यादव अपनी पत्नी राजश्री के साथ दिल्ली पहुंचे। दिल्ली पहुंचने के बाद उन्होंने मीडिया से भी बातचीत की। बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने के मामले पर तेजस्वी ने कहा कि सबसे पहले आरजेडी सांसद मनोज झा ने राज्यसभा में इस मुद्दे को उठाया था। बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, यह मंशा मुख्यमंत्री Nitish Kumar की नहीं है। बिहार में एनडीए और डबल इंजन की सरकार में फिर क्या दिक्कत हो रही है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने यह बताया कि विशेष राज्य के दर्जे की मांग उनकी मां राबड़ी देवी ने भी की थी। इसे लेकर पटना से दिल्ली तक रैलियां हुई थी। हम लोगों की सरकार थी, 40 में से 22 सांसद जीते थे। तब लालू जी के नेतृत्व में बिहार को 1,44,000 करोड़ का पैकेज दिया गया था। आज 40 में से उनचालीस एनडीए के सांसद है, लेकिन बिहार को क्या मिला यह किसी से छिपी हुई नहीं है। पटना में ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे को लेकर आरपीएफ की टीम कर रही है इस तरह लोगों को जागरूक। देश में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। नवंबर महीने के मुकाबले दिसंबर में संक्रमण तेजी से बढ़ा है। वहीं कोरोना के नए वेरिएंट के खतरे को लेकर पटना के जंक्शन पर आरपीएफ की टीम लोगों को जागरूक कर रही है। माइक के जरिए लोगों को मास्क पहनने और सामाजिक दूरी बनाए रखने की अपील की जा रही है। जो लोग मास्क नहीं पहन रहे हैं उनसे जुर्माना वसूला जा रहा है। कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर लगातार सतर्कता बरती जा रही है। पटना जंक्शन पर भी लगातार मुहिम चलाई जा रही है। लोगों से अपील की जा रही है कि जो भी पटना जंक्शन आ रहे हैं या बाहर से आ रहे हैं वो मास्क जरूर पहने। पुलिस माइक के जरिए लगातार आग्रह कर रही है। वहीं सब इंस्पेक्टर दिनेश चौधरी ने बताया कि बिना मास्क रेलवे परिसर में एंट्री नहीं हो और इसके लिए जुर्माने का भी प्रावधान है, जिसमें रेलवे पाँच सौ रुपया जुर्माना रखा है और लोगों में जागरूकता फैलाई जा रही है। कोरोना से बचने के लिए मास्क जरूर पहने और अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहें। बता दें कि राज्य से बुधवार को कोरोना के 17 नए संक्रमित मिले हैं। वहीं अकेले पटना में 11 मिले हैं। rohtas और samastipur में दो दो तो वैशाली में एक मरीज मिला है तथा दूसरे राज्य से भी बिहार आया एक व्यक्ति भी संक्रमित पाया गया है। फिलहाल इन चार जिलों को छोड़कर अन्य 34 जिलों में कोई भी नया मरीज नहीं मिला है।
बिहार के सभी स्वास्थ्य केंद्रों पर किया गया ऑक्सीजन प्लांट का मॉक ड्रिल, सासाराम में कारगर, khagaria में पाया गया मेन सप्लाई चेन में लीकेज। बिहार के सभी स्वास्थ्य केंद्रों पर ऑक्सीजन प्लांट का मॉक ड्रिल किया गया। कोरोना के खिलाफ जंग को लेकर ऑक्सीजन प्लांट का मॉक ड्रिल किया जा रहा है। सासाराम के सदर अस्पताल में स्थापित ऑक्सीजन प्लांट का मॉक ड्रिल किया गया। भारत सरकार के निर्देश पर राज्य स्वास्थ्य समिति के द्वारा मेडिकल कॉलेजों एवं सदर अस्पतालों में स्थापित ऑक्सीजन प्लांट का मॉक ड्रिल कराया जा रहा है। आपको बता दें कि सासाराम के सदर अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट की स्थापना की गई है, जिसका सफल मॉक ड्रिल किया गया है। इस दौरान ऑक्सीजन आपूर्ति की कैपेसिटी की भी जांच की गई और सभी मशीनें ठीक पाई गई। स्वास्थ्य कर्मियों ने बताया कि संयंत्र पूरी तरह से कारगर है और सामान्य तरह से प्रतिक्रिया भी कर रही है। वहीं khagaria सदर अस्पताल में लगाए गए ऑक्सीजन प्लांट में सप्लाई चेन का मॉक ड्रिल किया गया। इस दौरान ऑक्सीजन प्लांट की मेन सप्लाई चेन में ही लीकेज पाया गया। फिर तो ऑक्सीजन प्लांट की वायरिंग करने वाले इंजीनियरों के पसीने छूट गए। इंजीनियर आनन फानन में उसकी मरम्मत में जुट गए। पटना से पांच जोड़ी फ्लाइटों का ऑपरेशन 15 जनवरी तक बंद, नया शेड्यूल जारी। विमानों पर भी ठंड का असर दिख रहा है। पटना एयरपोर्ट से फ्लाइट परिचालन का नया विंटर शेड्यूल जारी हो गया है, जिसमें से तीन जोड़ी फ्लाइटें घट गई है। अब 15 जनवरी तक सिर्फ 45 जोड़ी फ्लाइट चलेंगी। हर दिन चलने वाली फ्लाइटें तियालीस जोड़ी होंगी और दो जोड़ी फ्लाइटें सप्ताह में कुछ दिन ही चलने वाली है। नए शेड्यूल में सबसे ज्यादा उन्नीस जोड़ी फ्लाइटें इंडिगो एयरलाइंस की रहेंगी और गो एयर की नौ, स्पाइस जेट की दस, एयर इंडिया की चार और विस्तारा की एक जोड़ी फ्लाइटों को रखा गया है। वहीं जानकारी के अनुसार मौसम के खराब होने की वजह से इंडिगो की बेंगलुरु वाली फ्लाइट अपने समय से दो घंटे छब्बीस मिनट की देरी से पटना एयरपोर्ट पर लैंड हुई और लगभग उतने ही देरी से उड़ी भी। बता दें कि इसकी वजह बेंगलुरु का खराब मौसम रही है। इसके कारण से इस विमान पटना से बेंगलुरु जाने वाले यात्रियों को इसका लंबा इंतजार करना पड़ा, वे परेशान रहे। अन्य चार विमान भी देर से आए, लेकिन उनकी देरी एक घंटा से कम रही। Patna High Court में Muzaffarpur आई हॉस्पिटल मामले को लेकर जनहित याचिका दायर, हाई लेवल कमेटी से जांच कराने की मांग। Patna High Court में Muzaffarpur आई हॉस्पिटल के मोतियाबिंद के ऑपरेशन के दौरान कई व्यक्तियों की आंख की रोशनी खो जाने के मामले में एक जनहित याचिका दायर की गई है। मुकेश कुमार व अन्य के द्वारा ये जनहित याचिका दायर की गई है। जनहित याचिका में यह मांग की गई है कि हाई लेवल कमेटी से जांच करवाई जाए। इस जनहित याचिका में आरोप लगाया गया है कि कथित तौर पर आई हॉस्पिटल के प्रबंधन व राज्य सरकार के अधिकारियों द्वारा बरती गई अनियमितता और गैर कानूनी कार्यों की वजह से कई लोगों की आंखें चली गई है। इस याचिका में कहा गया है कि राज्य सरकार के अधिकारियों को भी एक नियमित अंतराल पर अस्पताल का निरीक्षण करना चाहिए। याचिका में कोर्ट को बताया गया है कि जिम्मेदार अधिकारियों व अस्पताल प्रबंधन के विरुद्ध प्राथमिकी भी दर्ज करनी चाहिए, क्योंकि इन्हीं की लापरवाही के कारण ही सैकड़ों लोगों को अपनी आंखें गंवानी पड़ी। अस्पताल प्रबंधन व जिम्मेदार अधिकारियों की लापरवाही की वजह से आंख खोए व्यक्तियों को मुआवजा देने की मांग की गई है। पीड़ितों को सरकारी अस्पताल में उचित इलाज करवाने को लेकर आदेश देने की भी मांग किया गया है।
बिहार का एक अजूबा सरकारी हॉस्पिटल, जहां मुर्दे को भी लगाया जा रहा है कोरोना वैक्सीन। बेगूसराय में एक बार फिर स्वास्थ्य विभाग का बड़ा लापरवाही सामने आया है, जहां मरे हुए मुर्दे को भी कोरोना टीका का वैक्सीन लगा रहे हैं, जिसे जानकर आप दंग रह जाएंगे। सुशासन बाबू की सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था यह आलम है कि अब मुर्दे को भी कोरोना वैक्सीन का टीका लगा रहे हैं। बताते चले कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र वीरपुर पीएचसी का मामला है। विगत 25 नवंबर को वीरपुर पीएचसी द्वारा किसान भवन वीरपुर में कोरोना टीकाकरण कैंप लगाया गया था। इस कैंप में प्रखंड क्षेत्र के गोनपुर पंचायत स्थित खरमौली गांव के वार्ड 9 निवासी राम उदागर ठाकुर की पत्नी और संजय कुमार की मां लालो देवी को भी कोरोना टीका लगाया गया, जबकि उनकी मृत्यु विगत 19 सितंबर को ही हो गई थी। उक्त तिथि के मृत्यु प्रमाण पत्र भी बिहार सरकार के योजना एवं विकास विभाग द्वारा निर्गत किया जा चुका है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी कोरोना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट में दावा किया गया है कि लालो देवी अपने मौत के करीब दो महीने बाद 25 नवंबर 2021 को किसान भवन वीरपुर में कोरोना का सेकेंड डोज ली है। उनके परिजनों ने बताया कि लालो देवी कोरोना का सेकेंड डोज नहीं ली थी, दूसरा डोज लेने से पूर्व ही उनका निधन हो चुका था। Bihar Police सिपाही बहाली को लेकर 5 जनवरी से मिलेगा फिजिकल का एडमिट कार्ड, यहां से कर सकेंगे डाउनलोड। केंद्रीय चयन पार्षद के द्वारा सिपाही भर्ती मामले में अभ्यर्थियों की मेडिकल जांच पीएमसीएच में शुरू कर दी गई है। वहीं Bihar Police में सिपाही भर्ती के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी कि पीईटी 28 जनवरी से आयोजित की जाएगी। Bihar Police सिपाही भर्ती के फिजिकल टेस्ट के एडमिट कार्ड जारी करने की तिथि भी घोषित कर दी गई है। अभ्यर्थी इसे चयन पार्षद के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। Bihar Police कांस्टेबल की फिजिकल टेस्ट नए साल में 28 जनवरी से शुरू हो जाएगा। पीईटी के लिए योग्य उम्मीदवार अपना प्रवेश पत्र पार्षद की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। जिन अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र डाउनलोड करने में दिक्कत आएगी, उनके समस्या का भी समाधान तैयार किया गया है। बिहार में फूड पार्कों का बनेगा नेटवर्क, मखाना और लीची के साथ इन उत्पादों पर रहेगा फोकस। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय आने वाले दिनों में बिहार में कई मिनी फूड पार्कों की स्थापना करने जा रही है। केंद्र सरकार बिहार में फूड पार्कों का एक बड़ा नेटवर्क तैयार करने की योजना पर काम कर रही है। बिहार में मखाना, लीची और केला पर आधारित उत्पादों पर विशेष जोर है, लेकिन आलू और मक्का में भी संभावना तलाशी जा रही है। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय ने इसके लिए सघन सर्वेक्षण का भी निर्देश दिया है। बिहार में ये नेटवर्क स्थापित करने के लिए भारत सरकार 10 करोड़ से लेकर 50 करोड़ तक का अनुदान देने जा रही है। सर्वेक्षण के जरिए खास इलाकों का चयन किया जाना है। कच्चा माल की उपलब्धता, गुणवत्ता, कोल्ड चेन नेटवर्क जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने के लिए अनुदान के रूप में अच्छी राशि का प्रावधान है।
बिहार सरकार की सेवा से रिटायर पेंशनरों को बड़ी राहत, जीवन प्रमाण पत्र के लिए अब बदल गए नियम। बिहार सरकार की सेवा से रिटायर होने वाले कर्मियों को अब दो श्रेणी में जीवन प्रमाण पत्र देना होगा। एक कैटेगरी में 80 साल उम्र से अधिक पेंशनर रखे गए हैं तो दूसरी कैटेगरी में 80 साल उम्र से कम के पेंशनर। अब 80 साल उम्र के अधिक पेंशनर को 1 अक्टूबर से ही जीवन प्रमाण पत्र देना होगा। केंद्र सरकार की तर्ज पर अब राज्य सरकार ने यह फैसला लिया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बिहार सरकार की सेवा से रिटायर वैसे कर्मी जिनकी उम्र 80 वर्ष या इससे अधिक हो, उन्हें 1 अक्टूबर से ही जीवन प्रमाण पत्र देना होगा। पहले सभी उम्र के पेंशनरों को 1 नवंबर से वार्षिक जीवन प्रमाण पत्र देना पड़ता था। केंद्र सरकार के 80 वर्ष या उससे अधिक के सरकारी सेवानिवृत्ति कर्मियों को इस साल अक्टूबर में ही जीवन प्रमाण पत्र देना पड़ा था, लेकिन केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के आदेश के बाद अब राज्य में भी बदलाव किया जा रहा है। बिहार के सरकारी स्कूलों में अब महंगी होगी पढ़ाई, शिक्षा विभाग ने कई सेवाओं के शुल्क बढ़ाए। बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षा महंगी हो गई है। नीतीश सरकार ने सरकारी स्कूलों में बच्चों को दी जाने वाली कई सेवाओं का शुल्क बढ़ा दिया है। सरकार के इस फैसले से गरीब बच्चों को बड़ा झटका लगा है जो सरकारी स्कूलों में शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। नीतीश सरकार ने बिजली बिल से लेकर आईडी कार्ड बनवाने तक के शुल्क को सीधे दोगुना कर दिया है। शिक्षा विभाग ने मंगलवार को यह आदेश जारी कर दिया है। इस फैसले के तहत अब इसे बढ़ाकर पचास रुपये कर दिया गया है, जबकि इसके पहले प्रवेश शुल्क के रूप में महज 15 से 20 रुपये देने पड़ रहे थे। विकास शुल्क के नाम पर माध्यमिक विद्यालयों में तो फीस वृद्धि नहीं की गई है और 80 रुपये विकास शुल्क देने होंगे, जबकि उच्च माध्यमिक विद्यालयों में विकास शुल्क में वृद्धि कर 160 रुपये से 200 रुपये कर दिए गए हैं। वहीं माध्यमिक स्कूलों में पुनः प्रवेश शुल्क और पलायन शुल्क को भी समाप्त कर दिया गया है। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।